यूपी विधानसभा चुनाव से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को 341 किलोमीटर लंबे पूर्वांचल एक्सप्रेस का लोकार्पण किया। कार्यक्रम के मद्देनजर मौके पर शासन, प्रशासन, सेना व पुलिस के अधिकारी डटे हुए रहे। बता दें कि पीएम मोदी ने जुलाई 2018 में इस एक्सप्रेसवे का शिलान्यास किया था। 19 माह के कोरोना काल के बाद भी 341 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे 36 माह में बनकर तैयार हुआ। यह एक्सप्रेसवे प्रदेश की राजधानी लखनऊ से पूर्वी उत्तर प्रदेश को जोड़ेगा। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि एक्सप्रेसवे यूपी में भारत का ग्रोथ इंजन बनने का परिणाम है। एक्सप्रेसवे इसका भी परिणाम है कि डबल इंजन की सरकार कैसे कार्य करती है। उन्होंने कहा कि यह पूर्वी उत्तर प्रदेश के 9 जिलों के साथ ही बिहार के लिए भी महत्वपूर्ण है। वहीं कार्यस्थल पर पत्रकारों से बातचीत में मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री पूर्वी उत्तर प्रदेश का बैकबोन कहे जाने वाले एक्सप्रेसवे को 1 बजे राष्ट्र को समर्पित करेंगे। उन्होंने फिर दोहराया कि प्रधानमंत्री ने जुलाई वर्ष 2018 में एक्सप्रेसवे का शिलान्यास किया था। 19 माह के कोरोना काल खंड के बाद भी 341 किलोमीटर लंबा एक्सप्रेसवे बनकर तैयार हुआ। यह एक्सप्रेसवे लखनऊ से गाजीपुर तक 9 जिलों को जोड़ेगा। इसके साथ ही अपेक्षाकृत पिछड़े इलाके पूर्वांचल को विकास के पंख लग जाएंगे। एक्सप्रेसवे के नज़दीकी क्षेत्रों में उद्योग के विकास के साथ शिक्षा व स्वास्थ्य संस्थान, व्यापारिक केंद्र खुलने से विकास के साथ रोजगार की नई राह भी खुलेगी। वहीं दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पहले purvanchal expressway का समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने लोकार्पण कर दिया। इतना ही नहीं, सपाइयों ने पुलिस को चकमा देकर एक्सप्रेसवे पर साइकिल यात्रा भी निकाल दी। इसे लेकर प्रशासनिक महकमा सकते में आ गया। इस एक्सप्रेसवे की राजनीति में कूदते हुए अखिलेश यादव ने ट्वीट किया कि फीता आया लखनऊ से और नई दिल्ली से कैंची आई, सपा का काम का श्रेय लेने को मची है खिंचम खिंचाई। टीम the Khabri Adda.